हेलो मेरे प्यारे बच्चों तो तुम सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं मेरी तरफ से। Wish you very happy Diwali. और जैसा आपको मालूम है कि यूपी में NEET Counselling 2022 का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है और registration जो है ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर से स्टार्ट हुआ है। तो पूरा यूपी में जो registration प्रोसेस है वो चार डिफरेंट स्टेप्स में है। आपको सबसे पहले UP NEET dot G O V dot in website पर विजिट करना है और वहाँ पर अपने आप को रजिस्टर करना है, ठीक है। तो पहला स्टेप है रजिस्ट्रेशन। दूसरा स्टेप है जिसमें आप अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करोगे और registration फ़ीस को पे करोगे। Registration फ़ीस जो है वो टू थाउजेंड रुपीज़ रखी गई है इस बार। और थर्ड स्टेप में आप बेसिकली सिक्योरिटी अमाउंट को आप डिपॉजिट करोगे और ये डिपॉजिट भी आप ऑनलाइन कर सकते हो, ठीक है। फोर्थ स्टेप जो है वो है बेसिकली आपका चॉइस फिलिंग। तो आपके रैंक के अनुसार जो भी आप एक लिस्ट बनाओ अपनी कि आपको कौन-कौन से कॉलेज को चॉइस फिलिंग में फिल करना है, और फिल करने के बाद आप बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ को मत भूलना, उसे ऑटो लॉक करना, ठीक है। ऑटोमेटिकली वो चॉइस फिलिंग जो है वो लॉक नहीं होगी, आपको लॉक करना पड़ेगा। तो ये सारे स्टेप्स हैं, चार डिफरेंट स्टेप्स हैं और आपको विजिट करना है U P NEET dot G O V dot in पे, ठीक है। तो हैप्पी दिवाली, एंजॉय करो, thank you.